नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अर्षिता और आप देखेर समयंटिया 24 बरेली की माप और उमेश गौतम ने गुरुबार को कुतुब खाना ओवर ब्रिच का नरक्षन किया और मीडिया को बताया कि इस महीने के अंदर तक कुतुब खाना ओवर ब्रिच पर ट्राफिक दोड़ने लगेगा नरक्षन के दोरान माप और डॉक्टर उमेश गौतम ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि उनको लगतार शिकायत मल रही थी कि कुतुब खाना ओवर ब्रिच का काम बहुत सुस्ती से चल रहा है जिसको लेकर उन्होंने निरक्षन किया बताया कि इस ओवर ब्रिच के लंबा ये किलो मीटर से ज़ादा है और इतने लंबे पुल को बनाने में लगबग 18 महीने लग जाते है मगर ये पुल अपने निरधारित समय से एक महीने पुर्व बनकर तयार हो रहा है और इसका लगबग सारा कारे पूर्ण हो चुका है और जो भी थोड़ा बहुत कारे रह गया वो भी पूर्ण हो जाएगा और इस पुल पर रागामी 20 से 25 परवरी तक ट्राफिक दोड़ने के उम्मेद जताई जा रही है अनुमान है कि इस मैने के अंदर तक इस पुल पर ट्राफिक दोड़ने लगेगा जो कमिया रह गई है उसको भी जल्द पूर्ण कर लिया जाएगा देखिए आज यह कुटब खाना पुल का निरिक्षण हुआ है सारे स्लैब डल चुकी है और यह जो बार बार यह बात आती है कि पुल में देरी हुई है और लेट हो रहा है ऐसा नहीं है जब भी कोई पुल बनाया जाता है जिसकी लंबाई 1000 मीटर से जादा हो तो उसका जो अनुमानिद समय होता है वो 18 महीने होता है लेकिन यह पुल 17 महीने महीं बनके तयार होगा ये 17 महिना है जिस पर अब ट्रैफिक चलने की त्यारी है इस महिने के अंत तक इस पर ट्रैफिक चल जाएगा तो समय से पूर्ण होने वाला ये पुल है अगर ये कहा जाए कि तीन महिने ड्रॉइंग चेंज होने में बीच में रोका गया था तो अगर देखा जाए तो फिर बारा महिने में ही बन रहा है तो काफी तेज गती से काम हुआ है सेतु निगम की मुझे तो ये लगता है कि अपलब्दी होगी केतने कम समय में ये काम शुरू किया है